अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. So आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ आठ ऐसे healthy practices, healthy skin care habits share करने वाली हूँ जो आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनाएगा, ग्लोइंग बनाएगा और अगर आपके स्किन में किसी भी तरह की प्रॉब्लम चल रही है तो उसको बहुत ही आसानी से ये क्योर करेगा, ठीक है। कई बार हमें बहुत सारी चीज़ें पता होती है लेकिन हम उसको अपने skin care routine में, skin care रिजीम में फॉलो नहीं करते हैं, जिसके वजह से हमें बहुत सारी स्किन की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। सो, ऐसे ही मिस्टेक्स के बारे में आज हम जानेंगे जो अक्सर हम अपने डेली लाइफ में करते हैं और इसकी वजह से हमारे स्किन में कई सारी प्रॉब्लम्स स्टार्ट हो जाती है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर पूरी वीडियो देखने के बाद आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा।
सो, हमारा हैबिट नंबर वन है that is water consumption. अगर आप अपने स्किन को हेल्दी करना चाहते हैं, glowing skin पाना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपके स्किन में किसी भी तरह का एक्ने और पिंपल का इशू ना हो, तो हाइड्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी बॉडी में पानी का सही अमाउंट में होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी बॉडी के हर एक ऑर्गन्स को प्रॉपर फंक्शन करने के लिए पानी चाहिए, ठीक है। आपके गट को क्लीन रखने के लिए पानी चाहिए, आपके क्लियर स्किन के लिए पानी चाहिए। तो ऐसे में अगर आप कम पानी पियेंगे तो आपकी बहुत सारी स्किन की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए आप पूरे दिन भर में कम से कम तीन लीटर तो पानी पीजिए ही, ठीक है। इसके लिए आप अपने पास एक बॉटल रखेंगे एंड उसी बॉटल से तीन से चार बॉटल आप पूरे दिन भर में पानी पियेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, आपकी बॉडी में हाइड्रेशन मेंटेन रहेगा, कभी भी आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन नहीं होगा, आपकी स्किन हेल्दी होगी, आपकी स्किन क्लियर रहेगी और आपका गट भी क्लीन रहेगा, ठीक है। जब आपका गट क्लीन रहेगा तो ऑटोमेटिकली आपकी स्किन भी ग्लो करेगी, ठीक है। हमारा हैबिट नंबर टू है that is wash your face before going to sleep, यानी कि सोने से पहले आप अपने फेस को अच्छी तरह से वॉश करके सोइए। कहीं ना कहीं हम अपने नाइट टाइम में skin care उतनी अच्छे से नहीं करते हैं और जो भी हमारे फेस में डर्ट और इम्प्योरिटीज़ होती है, पोल्यूशन होती है, उसी के साथ हम सो जाते हैं। ऐसा करना हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है एंड इससे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है, ठीक है। बहुत ज़्यादा हमारे स्किन में बिल्डअप हो जाता है और फिर आपकी स्किन धीरे धीरे बहुत ही ज़्यादा डल और डैमेज हो जाती है। रात में हमारी स्किन रिपेयर होती है, ठीक है, रिजुविनेट होती है और ऐसे में अगर आपके स्किन में डर्ट और इम्प्योरिटीज़ होगा तो वो अच्छी तरह से रिपेयर नहीं हो पाएगा और फिर आपकी स्किन जो है हेल्दी नहीं लगेगी। इसीलिए हर दिन रात में सोने से पहले अपने फेस को अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए, ठीक है, ताकि आपकी स्किन अच्छे से रिपेयर हो सके, रेजुविनेट हो सके। सो फेस वॉश करने के लिए मैं आप लोगों के साथ एक D I Y face wash share कर रही हूँ जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। अक्सर मॉर्निंग में हमारे पास उतना टाइम नहीं होता है कि हम नेचुरल चीज़ें बना के यूज़ करें, लेकिन नाइट टाइम पे आपके पास टाइम होता है, उस टाइम पे आप अपने स्किन अच्छे से अपनी स्किन की केयर कर सकते हैं।
सो, ऐसे में अगर आप DIY face wash से अपना फेस को वॉश करते हैं तो ये आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत हेल्दी होता है, ठीक है। आपकी स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को ये क्योर करता है। तो कैसे बनाना है? तो सबसे पहले आपको दो चम्मच बेसन लेना है, दो चम्मच आप ऑरेंज पील पाउडर लेंगे, दो चम्मच आप सैंडलवुड पाउडर लेंगे यानी चंदन पाउडर लेंगे एंड दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी एंड एक चम्मच कस्तूरी हल्दी। इन सारे ही पाउडर को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और किसी भी साफ़ कंटेनर में इसको स्टोर कर लीजिए। एक एक इंडिविजुअल इंग्रेडिएंट के बारे में आप जानते हैं कि ये हमारे फेस के लिए कितना कमाल का इंग्रेडिएंट होता है, ठीक है। सारे ही स्किन वाइटनिंग, ब्राइटनिंग और glowing skin के लिए एक नंबर इंग्रेडिएंट है और आपकी स्किन से स्पॉट्स को हटाने के लिए भी बहुत इफेक्टिव है, ठीक है। जब भी आपको यूज़ करना हो थोड़ा सा जितना आपके फेस के लिए रिक्वायर्ड हो अपने हाथ पे ले लीजिए और थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से स्मूथ पेस्ट बना लीजिए, ठीक है। इसका पेस्ट बनाने के लिए आप plain water, rose water, milk या फिर कर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे प्लेन वाटर यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। इसको अच्छे से आपको इसका पेस्ट बना लेना है एंड फिर आपको अपने फेस को वेट करना है और इससे अपने फेस को वॉश कर लेना है। जब आप इस फेस वॉश यूज़ करेंगे तो आप देख पाएंगे कि ये कितना ज़्यादा इफेक्टिव है और आपकी स्किन के लिए कितना अच्छा है, ठीक है। तो इस तरह से आप घर पे DIY face wash बना के यूज़ कर सकते हैं। नाउ हमारा थर्ड हैबिट है that is use sunscreen, यानी कि सनस्क्रीन का इस्तेमाल करें। अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सनस्क्रीन को यूज़ करना अवॉइड करते हैं, लेकिन आपको ये समझना होगा कि सन रेज, जो सन की हार्मफुल यूवी रेज होती है, वो हमारे स्किन के लिए बहुत हार्मफुल होता है, हमारे स्किन को बहुत बुरी तरह से डैमेज कर देता है, ठीक है। आपकी जो रियल कलर है उसको ये डार्क कर देता है, आपकी स्किन में पैचेस हो जाते हैं, पिगमेंटेशन हो जाते हैं एंड बहुत सारी स्किन की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। और फिर आपको जो आपका रियल कलर है उसको अचीव करने के लिए बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है। सो, इतनी सारी प्रॉब्लम को फेस करने से बेटर है कि आप सनस्क्रीन का इस्तेमाल कीजिए और अपने फेस को, अपने चेहरे को, अपनी बॉडी को सन की हार्मफुल यूवी रेज से प्रोटेक्ट करें, ठीक है। सनस्क्रीन का इस्तेमाल आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है, नॉर्मल है, ऑयली है, जैसी भी आपकी स्किन है उसी के अकॉर्डिंग आप सनस्क्रीन को चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। हैबिट नंबर फोर है use natural remedies, natural ingredient in your skin care. अपने skin care में आप नेचुरल चीज़ें यूज़ करें। आजकल की बिजी लाइफस्टाइल में हमारे पास उतना टाइम नहीं होता है कि हम हर टाइम नेचुरल चीज़ें अपने स्किन पे लगा सकें, which is fine. अगर आप मार्केट के कोई भी केमिकल बेस्ड चीज़ यूज़ कर रहे हैं तो आप यूज़ करें, लेकिन साथ ही साथ आप नेचुरल चीज़ें भी अपने skin care में ऐड करें, जिससे कि उस केमिकल बेस्ड चीज़ का जो इस्तेमाल करने की वजह से आपकी स्किन में डैमेज हो सकता है या हो रहा है, उस चीज़ को नेचुरल चीज़ें रिकवर करें और उससे आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करें, ठीक है। बहुत सारी ऐसी नेचुरल इंग्रेडिएंट है जिसको आप अपने skin care में यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे अभी मैंने आप लोगों के साथ ये DIY face wash use किया, तो अगर आप एक टाइम पे मार्केट के फेस वॉश को यूज़ कर रहे हैं तो नाइट टाइम पे आप इस DIY face wash से यूज़ कीजिए, अपने फेस को वॉश कीजिए, जो आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा होगा, ठीक है। इसके अलावा आप अपने चेहरे पे एलोवेरा का इस्तेमाल कर सकते हैं और आगे भी मैं आप लोगों के साथ बहुत सारी रेमेडीज शेयर करने वाली हूँ, ठीक है।
Habit number five, eat fibrous and watery food, ठीक है। यानी कि आपको वैसे फूड को, वैसे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को अपनी डाइट में इंक्लूड करना है जिसमें हाई अमाउंट में फाइबर हो और हाई अमाउंट में वाटर हो, ठीक है, वाटर कंटेंट हाई हो। आप गूगल में रिसर्च कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं कौन-कौन से फूड में हाई अमाउंट में फाइबर होता है और वाटर होता है, ठीक है। अगर आप वाटरी फूड्स खाते हैं या फ्रूट्स खाते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं तो आपकी बॉडी में हाइड्रेशन मेंटेन रहता है और जब आपकी बॉडी हाइड्रेट रहेगी तो आपकी स्किन भी क्लीन रहेगी, आपकी स्किन ग्लो करेगी, ठीक है। और अगर आप फाइबर रिच फूड खाते हैं तो ये आपके गट हेल्थ को इम्प्रूव करता है, आपके गट को हेल्दी रखता है, आपके गट को कम्प्लीटली क्लीन करता है। एंड आप जानते हैं अगर आपका गट हेल्दी होगा तो आपकी स्किन भी हेल्दी होगी और आप अंदर से भी हेल्दी होंगे, ठीक है। तो आपको अपने डाइट में फाइबर और वाटरी फूड को इंक्लूड करना है, ठीक है। Habit number six, that is exfoliate your face, यानी कि अपने फेस को स्क्रब करें, एक्सफोलिएट करें। कई बार हम अपने चेहरे को टाइमली एक्सफोलिएट नहीं करते हैं, स्क्रब नहीं करते हैं, जिसके वजह से डर्ट, इम्प्योरिटीज़, पोल्यूशन और डेड स्किन हमारे स्किन में बिल्डअप होने लगता है और फिर हमारी स्किन बहुत ज़्यादा डल और रफ हो जाती है, ठीक है। सो, जब आप टाइमली स्क्रब करते हैं अपने फेस को तो ये आपके स्किन से डेड स्किन को हटाता है, सारी डर्ट, इम्प्योरिटीज़, पॉल्यूशन का जो बिल्डअप हुआ है उसको क्लीन करता है, आपके पोर्स को क्लॉग्ड होने से बचाता है। और जब आपके पोर्स क्लॉग नहीं होंगे तो आपको एक्ने और ब्रेकआउट्स की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके अलावा जब आप टाइमली अपने स्किन को एक्सफोलिएट करते हैं तो ये आपके स्किन को बहुत ज़्यादा स्मूथ करता है। और जब आप एक्सफोलिएट कर लेते हैं और फिर अपने स्किन पे कोई प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो उससे आपके स्किन में एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है, आपकी स्किन अच्छे से उसको एब्जॉर्ब कर लेती है और आपको बेटर रिजल्ट मिलता है, ठीक है। एंड अपने फेस को स्क्रब करने के लिए आपको मार्केट से कोई स्क्रब खरीदने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि घर में बहुत सारी ऐसी नेचुरल चीज़ें हैं जिससे आप बहुत ही आसानी से अपने फेस को एक्सफोलिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ये diy scrub share किया है। इसके लिए आपको लेना है वन टेबल स्पून राइस फ्लावर और उसमें थोड़ा-थोड़ा करके आपको इसमें मिल्क ऐड करना है और एक थिक सा जैसा कि स्क्रब होता है वैसा आपको पेस्ट बना लेना है, ठीक है। फिर अपने फेस को वॉश करने के बाद इससे आपको अपने हल्के हाथ से, बहुत ही जेंटल हाथ से आपको अपने फेस पे स्क्रब करना है, मसाज करना है। एक से दो मिनट तक आप कर सकते हैं। उसके बाद आप फेस वॉश कर लीजिए, ठीक है। हफ्ते में सिर्फ एक बार ही आपको स्क्रब करना है। Habit number seven, that is apply face pack. अब देखिए आपकी स्किन के लिए फेस पैक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जब आप नेचुरल चीज़ें यूज़ करते हैं अपने फेस पे तो एक तो ये आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, दूसरी चीज़ आप अपने स्किन केयर में नेचुरल चीज़ें यूज़ कर पाते हैं। कई बार आपको पार्टीज़ में जाना होता है, बाहर जाना होता है और आप चाहते हैं अपने स्किन को ग्लोइंग बनाना, अपने स्किन को क्लीन क्लियर करना, स्मूथ करना, तो इस कंडीशन में फेस पैक आपकी बहुत हेल्प करता है, ठीक है। अब फेस पैक को यूज़ करने के लिए भी आपको मार्केट से लेने की ज़रूरत नहीं है। आप बहुत सारी ऐसी नेचुरल इंग्रेडिएंट है जिसको यूज़ करके अपने स्किन को ग्लोइंग, ब्राइट, स्मूथ और हेल्दी कर सकते हैं, ठीक है।
घर पे फेस पैक बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेना है एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, एक चम्मच बेसन और हाफ टोमेटो जूस, ठीक है। आपको टमाटर लेना है, इसको अच्छे से वॉश करके काट लेना है और नाइफ़ की हेल्प से इसको अच्छे से स्मैश कर लेना है जिससे इसका सारा जूस अच्छे से निकल जाए, ठीक है। उसके बाद आप इसमें थोड़ा सा रॉ मिल्क ऐड करेंगे, अगर मिल्क नहीं है तो आप इसमें कर्ड ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा हनी डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, ठीक है। मिक्स करने के बाद अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिए, इसको अच्छे से अप्लाई कर लीजिए और कम से कम आधा घंटा या बीस मिनट आप इसको अपने फेस पे रहने दीजिए और इसको वॉश कर लीजिए, ठीक है। कहीं पार्टीज़ में जाना है तो आप इस फेस पैक को अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आप अपने स्किन को क्लीन क्लियर करना चाहते हैं, अपने फेस से टैनिंग को हटाना चाहते हैं, अगर आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा डल और डार्क कम्प्लेक्शन हो गई उसको क्लीन करना चाहते हैं तो भी इस फेस पैक को आप हफ्ते में एक बार लगा सकते हैं, ठीक है। अगर इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी ढीली हो जाए तो फिर आप इसमें थोड़ा सा और बेसन डाल के इसको थिक कर सकते हैं, ठीक है। हमारा लास्ट हैबिट है दैट इज़ यूज़ मॉइस्चराइज़र. अब कई सारे लोग मॉइस्चराइज़र को भी स्किप करते हैं, स्पेशली जिनकी ऑयली स्किन है वो तो मॉइस्चराइज़र लगाते ही नहीं है एंड इसकी इसी यही रीज़न है कि उनकी स्किन में और भी ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अपने स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मॉइस्चराइज़र बहुत ज़रूरी है, चाहे आपकी स्किन ऑयली हो, ड्राई हो, नॉर्मल हो, जैसे भी आपकी स्किन है, यूज़ मॉइस्चराइज़र, ठीक है। अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग आप मॉइस्चराइज़र का यूज़ करें। नाइट टाइम पे अपने स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप आमंड ऑयल का यूज़ करें। आप बादाम तेल अपने चेहरे पे लगाएं। आपको कुछ नहीं करना है, diy face wash से फेस को वॉश करना है। उसके बाद टू टू थ्री ड्रॉप्स आपको आमंड ऑयल लेना है और उसको उससे अपने फेस पे अच्छे से मसाज करके उसको अप्लाई करना है, ठीक है। आमंड ऑयल हमारे स्किन को बहुत अच्छे से नरिश करता है, स्मूथ करता है, हेल्दी करता है। और अगर आपके फेस पे कोई डार्क स्पॉट्स हैं या फिर अगर आपको डार्क सर्कल का इशू है तो वहाँ पे भी अगर आप मसाज करते हैं अच्छे से तो ग्रेजुअली वो आपके डार्क स्पॉट्स को लाइटन करता है, ठीक है। तो ये आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, तो आप आमंड ऑयल को ज़रूर यूज़ करें। तो ये थे वो आठ healthy habits, healthy skin care practices जिसको आप अपने डेली लाइफ में, डेली skin care routine में फॉलो करके अपने लिए एक हेल्दी, ग्लोइंग और स्पॉटलेस स्किन को अचीव कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। और ऐसी ही वीडियो हफ्ते में दो दिन देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सो या मैं आप सबसे जल्द मिलती हूँ अपने न्यू वीडियो के साथ। टिल then, अल्लाह हाफिज़।